हेलो, वेलकम टू माय चैनल स्टेडी बेस्ट, तर आज चा टॉपिक आपला, नाइन स्टेंडर्चा ब्रीच कोर्स फर साइन्स, तर खुब दिशा पोसुन, नाइन स्टेंडर्चा स्टूडन्स सी रिक्वेस्टेट होती की तैंचा साथी ब्रीच कोर्स सी विड़ो आना, त तर रिस्पॉन जा चांगला बैटला, तर ही सिरीज कंटीन्यू चालूठी होना राहे, तर सरवात सुरतिला, एक्टिवीटी वन मदे, आपला जा पीडियाब जी आहे, मराठी मदे आहे, तैचा ट्रांसलेशन मीं इंगलिश मदे केलेला हे, कही प्रमारती 70-80% हे बरबर यहाँ है ट्रांसलेशन, तो मीं, यहाँ में इमाज स्क्रीन शॉट कोई शकता, यहाँ है इमेज नमबर एक, यहाँ है इमेज नमबर दौन, यहाँ मदे इमेज नमबर 3, आनि तेन अनितर खाली कॉष्च्यंस देले रहे, तैचा ट्रांसलेशन में के रहे लाए identify the types of forces इता मी श्वाट मदे के लेला है त्या आप अपन एक्टिविटी स्वीट मदे बहाद दोन डियाग्राम देली लेला है त्या फर्स्ट डियाग्राम मदे पहली जी डियाग्राम मदे टाइप अपन डियाग्राम मदे दाखो लेला है तो पहली जी डियाग्राम मदे टाइप अपन एक्टिविटी देला है तो खाली काया एक्टिविटी देला है ते चाउन तुमाला कोंता फोर्स यूज के लेला है हे सांगाचा है सगत पहलांद बगा falling of fruits from trees तर हाँ force टाइप आए non-contact force आने यहाच सब टाइप काया है gravitational force हाँ non-contact आएप gravitational force है second बगा काया देले रहे moving of one side of balance down हाँ कोंता है non-contact force है हाँ पन आने हैचा पन सब टाइप आए gravitational force त्यानन्त थर्ड बगा hitting a ball with a bat हाँ कोंता है contact force है आने यहाच सब टाइप काया muscular force है त्यानन्त बगा fourth काया देले रहे separating iron nails from sawdust using a magnet हाँ कोंता है non-contact force है आने यहाचा मतले सब टाइप काया है magnetic force है त्यानन्त बगा last balloon when rubbed on hair stick is to the wall non-contact force है आने यहाचा sub-type काया static electric force त्यानन्त बगा third question काया देले ला है make a list of examples of contact and no contact forces mention type of force in each example contact force आने non-contact force चाप लगा example देचे है सग्यात पहला नमी contact force बदो सांग तो riding a bicycle यहाँ मदे काया ना air resistance force पुना kicking a ball यहाँ मदे काया ना muscular force पुना rubbing two surfaces त्याचा मदे काया ना frictional force त्यानन्त अन object placed on surface यहाँ मदे काया ना normal force यह सर्वो contact force हो थी त्याचा भुबर हो contact force माया अंखिने केता that is pressing keys on keyboard हाँ कानता spring force है तर यह total ही contact force ही example साथ त्यानन्तर आपन पाऊँ है non-contact forces non-contact forces मदे आपने खुब एक्जांपल जीशब त्यार ले काई एक्जांपल एपल फॉलिंग डाउन और ट्रीज यह काया है gravitational force त्यानन्तर iron pins attracted towards the magnet हाँ कौनता है magnetic force हे सर्वों में non-contact बदल सांगते त्यानन्तर charging of hair and attraction paper bits towards it हाँ कौनता है electrostatic force त्यानन्तर फोरता है falling of raindrops जो raindrops होते हो त्याचा काया है gravitational force आनि अन्किने कहेगा है that is force between a proton and neutrons in a nucleus त्ये काया है तो nuclear force त्ये सर्वों एग्जांपल non-contact चाहेत अचा पर करें contact यानि non-contact है त्यानन्तर आपला फोर्थ कोश्चिन बगा काय दिले ला है experimentally prove that static electric force is a non-contact force आपला experimentally prove कराय चाहे त्या साथी पहलांदा या अंसर मदे apparatus काय आपलाला लागते दिले हो apparatus मदे ले हो plastic rod, cloth piece, आनि plastic bag त्यानन्तर आपन लिए procedure प्रोसेजर मदे सरवात पहलांदा आपलाला कराय चाहे rub the rod surface with the cloth for 40 seconds त्यानन्तर, flatten the bag and rub the cloth against its surface for 40 seconds त्यानन्तर आपन पहुँ third point काय कराय चाहे release the plastic bag and watch it, leave it as you wear the rod below त्यानन्तर लाश्ट काय कराय चापलाला प्रोसेजर मदे the rod and cloth get negatively charged after you rub them with cloth as like charges repelled, the plastic bag appears to be repelled हे आपलाला experimentally अपन सांगितलाला static electric force काय non-contact force है त्यानन्तर बाहा फिफ्ट कोस्चन आपलाला make a list of examples of gravitational force around you the gravitational force अपलाला around you लेचे आहे खुब सार्या हे त्यातलिम काय लितो the force that holds the gases in the sun ये काहे तसेज the force that causes a ball you throw in the air to come down again त्यानन्तर अंखिना है the force that causes a car to coast downhill even when you aren't stepping on the gas त्यानन्तर है the force that propels a toddler down a slide आनि अंखिनेक लास्ट आहे the force that causes the moon to reveal around the earth त्यानन्तर अपला अपली complete होते त्यानन्तर आपन पहुया activity seat number 2 त्या अधोगर आपला जे मराठी मादे देल रहे त्यान्तर आपने ट्रांसलेशन करना जा पर एतने केले लेला ही या images साहेथ image 1, image 2 आनि त्यानन्तर त्यान्तर त्यान्तर आपना आपना पहना रोत त्यान्सले आपन पहुया activity seat 2 मादला पहला कोशन आहे what is the nature of inertia when the rear wheel of bicycle is turned in a water and the water seems to move on the wheel तर हे कोन ते हैचे inertia चाहे nature चाहे this is inertia of direction inertia of direction चाहे त्यानन्तर आपना पहुया second question काया दे लेला है write two examples of inertia you experience in a context of your daily life daily life मधी inertia चाहे तुम्सी example तुम्ही साहुआ शकता ता simple में दोन example दे लेला है that is dusting bed with a broom removes dust to inertia act of rest तास अन्हेन के example है experiencing jerk when lift suddenly start हे simple inertia चाहे दोन example है त्यानन्तर आपना पहुया question 3 मधी काया दे लेला है write the names of types of inertia in the following example ता खाली example दे लेला है तानी अपलेला the nature of type of inertia अपलेला है ता example काया दे लेला है the electric fan keeps turning for some time even if it turn off तर यह कशाचा आहे inertia of motion चाहे त्यानन्तर अन्हेन एक example आहे when the bus suddenly stops the material in the space in the middle of a bus moves forward तर यह से काया आपन inertia of position अन्हेन आपन त्यानन्तर लास्ट यह मतला है the material stays on the mat when it is pulled तर हे काया inertia of position तर हे है different types of inertia होते त्यानन्तर अपलेला अपलेला है त्यानन्तर next question आहे true or false अपलेला सांगाई जाहे त्यानन्तर फॉस्ट पहा काया the bicycle stops immediately when the pedal of the bicycle is stopped त्यान्तर अपलेला अपलेला है त्यानन्तर अपलेला है त्यानन्तर अपलेला है त्यानन्तर अपलेला है in the event of a train accident the rear carriages seem to come forwarded and fail is example of direction it is example of inertia of direction त्यानन्तर अपलेला है true अपलेला है त्यानन्तर अपलेला अपलेला question फायू जो कि last आहे अच्छे activity two मदला that is explain different types of inertia त्यान्तर अपलेला different types of inertia कराई जाए या इमेज मदे अपला question जो इमेज मदे दिसत नहें त्यों में लिए हों ग्यों शकता question आसा है explain the different types of inertia त्यान्तर अपलेला है पहला है inertia of position याच्छा काय मदे शकता आपन definition के वान statement काय मदे शकता the inherent property of an object due to which it cannot change it cannot change its post state is called inertia of position या post state change करे शकता है आपन काया हम तो inertia of position example का दे शकता if the bus starts suddenly the passengers are thrown backwards या आपन काया inertia of काय मदे शकता पोजिशन से एक्जाम्पल है त्यान्तर पहा inertia of motion the inherent property of object due to which it cannot change its state of motion याच्छा मदे शकता है if the bus suddenly stops the passengers are thrown forward stop यान्तर का होना ते forward या काय है inertia of motion यान्तर यान्तर लास्ट रहा है आपलो direction inertia the inherent property of object due to which it cannot change the direction of its motion then it is called as directional inertia for example आपन काश्छ मन शकतो if the bus turns left the passenger leans to the right या आपन बगित ले लाए यह हो तो directional inertia त्या अश्या प्रकार यह है आच्छा activity one आण है activity two समाब्थ होता है तुम्हाला वीडियो आवाल लासिल तो please like करा काहिक वेरिया से लृत comment बोक्स मन्दर टाका तुमच्या मित्राबल शेयर करा आनि यार वीडियो ला कसा रिस्पांग बेटो त्यावर में याची सिरीज चालू ठेवाची काने हे ठरवेल आनि सरवात महत्वाच चानल ला सब्सक्राइब कराला विश्रू नका थेंक्यू